नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चेरपरी दोस्त पस्थित हूँ आप सभी के लिए एक बेहद ही महत्वपून जानकारी ले करके खजूर के बारे में आज हम सभी जानेंगे और चुहारे के बारे में दोनों के अंतर के बारे में भी जानेंगे और दोनों से होने वाले फा इसे अक्सर खाते हैं, खजूर खाना सेहत के लिए बहुत ही फायदे मंद है, खजूर विटामिन्स और मिनरल्स का उच्छ शुरोत है, यह न केवल आपकी सेहत को बल्कि आपके बालूं और तवचा को भी बहुत सारे फायदे पहुंचाता है, इसमें कई गून हैं, इसलिए आपको इसे नियमित रूप से खाना चाहिए, खजूर को लोग अलग अलग तरह से खाना पसंद करते हैं, कुछ लोग इसे दूध और दही के साथ खाना पसंद करते हैं, तो कुछ लोग इसे बहुत ज्यादा स्वादिश्ट बनाने के लिए ब्रेड और बटर के साथ खान पसंद करते हैं खजूर के फायदों को देखते हुए इसे मांस पेशियों के विकास के लिए सबसे फायदेमंद माना गया है बुढ़े और बच्चों को इसे पेश्ट बना कर देना चाहिए और यदि वो बिमार हैं या किसी तरह की चोट से उभर रहे हैं तो फिर यह उनके लिए और भी अधिक फायदेमंद होता है आईए जानते हैं सबसे पहले इसके बारे में सबसे पहले जानते हैं चुहारा और खजूर में अंतर क्या होता है खजूर सोफ्ट सेमी सूफ्ट सूखे रूप में उपलब्ध होते हैं वहीं चुहारे खजूर के समान नहीं होते ह चुहारे में खजूर की तुलना में कम नमी होती है अगर खजूर को एक बंद हवा रहित कंटेनर में रखा जाए तो यह आठ महीनों तक रह सकता है वहीं अगर इसे फ्रीजर में रखा जाए तो यह एक वर्ष तक के लिए ताजा रहता है चुहारे को जान बुझ कर नमी को हटाने के लिए निरजलित किया जाता है चुहारे खजूर की तुलना में अधिक दिनों तक चलते हैं एक वायू रोधी कंटेनर में चुहारे एक वर्ष तक ताजा रह सकते हैं वहीं इसे अगर फ्रीजर में रखा जाए तो पांच साल तक ताजा रह सकता है जब केलोरी की बात आती है तो चुहारों में खजूर की तुलना में काफी अधिक केलोरी होती है 100 ग्राम चुहारे में लगभग 284 केलोरी होती है वहीं 100 ग्राम खजूर में 142 कैलोरी होती है यदि आप अपने वजन को नियंतरित करने की कोशिश कर रहे हैं तो आपके लिए खजूर बेहतर विकल्ब है कम एनर्जी डेंसिटी वाले खाद्य पदार्थ अधिक एनर्जी डेंसिटी वाले खाद्य पदार्थों की तूलना में कम कैलोरी के साथ साथ अपनी भूख को भी संतुष्ट करने में सहायता करते हैं मैक्रो नियूट्रियंट्स मैक्रो नियूट्रियंट्स ऐसे पोशक तत्व हैं जिनकी आपके शरीर को सबसे अधिक महात्रा में आवश्यक्ता होती है और जिसमें साथ ही प्रोटीन, वसा और कार्बो हैट्रेट्स शामिल हैं छुहारे और खजूर में मैक्रो नियूट्रियंट्स समगरी भिन्न होती हैं जबकि प्रोटीन और वसा केवल थोड़ा अलग होता है खजूर की तुलना में कार्बो हैट्रेट्स समगरी छुहारे में दुगनी होती है छुहारे फाइबर का बेहतर श्रोथ हैं 100 ग्राम खजूर में 1.8 ग्राम प्रोटीन, 1 ग्राम वसा, 37 ग्राम कार्बोहेट्रेट और 3.5 ग्राम फाइबर शामिल है जबकि इसी मात्रा के साथ छोहारे में प्रोटीन 2.8 ग्राम, 0.6 ग्राम वसा और 76 ग्राम कार्बोहाइट्रेट इसके साथ 5 ग्राम फाइबर शामिल है माइक्रोन्यूट्रियंट्स ऐसे पोशक तत्व होते हैं जिनकी आपके शरीर को छोटे मात्रा में जरूरत होती है जैसे विटामिन और खनीज, खजूर की तुलना में छोहारे केल्शियम और लोहे का एक बहतर श्रोथ हैं लेकिन खजूर विटामिन C का एक बहतर श्रोथ है 100 ग्राम खजूर में 34 मिली ग्राम केल्शियम, 6 ग्राम लोहा और 30 मिली ग्राम विटामिन C होता है और 100 ग्राम छोहारों में 81 मिली ग्राम केल्शियम, 8 मिली ग्राम लोह और 0 मिली ग्राम विटामिन C होता है अब आईए सबसे पहले जानते हैं खजूर के फायदों के बारे में सबसे पहले तो खजूर के फायदे शरीर को उर्जा देते हैं जी हाँ, कई बार हमें बहुत ज़्यादा कमजोरी लगने लगती है ऐसे में खजूर खाने से आपके शरीर को तुरंत उर्जा मिलती है यह उन लोगों के लिए तो बहुत ही अच्छा है जिन्हें बार बार मीठा खाने की इक्षा होती है यह फास्ट फूड की तरह अनहेलदी भी नहीं है खजूर के फायदे हड्डियों को मजबूत करने में खजूर में अच्छी मातरा में मिनरल्स होते हैं इसलिए यह हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए बहुत अच्छा है यह आश्टियोपोरोसिस जैसी बिमारी से होने वाले दर्द को दूर करने में भी मदद करता है खजूर में सेलीनियम, मैगनीज, कौपर और मैगनीशियम होता है जो स्वस्त हड्डियों के विकास में मदद करता है उम्र बढ़ने के साथ लोगों की हड्डियां कमजोर होती जाती है ऐसे में यदि आप पहले से खजूर का सेवन करते रहेंगे तो आपकी हड्डियां लंबे समय तक मजबूत रहेंगी खजूर के लाफ वजन को घटाने में भी बेमिशाल है बहुत से लोग जो अपना वजन कम करना चाहते हैं वो सुखे मेवे लेने से डरते हैं उन्हें ऐसा लगता है कि ड्राइफ फ्रूट खाने से चर्बी बढ़ती है लेकिन खजूर के साथ ऐसा कुछ नहीं है इसमें बहुत कम फैट होता है और साथ ही खजूर कोलेस्टरोल फ्री है इसलिए बिना कोई चिंता करे इसकी थोड़ी मात्रा अपने नियमित दिंचर्या में आप शामिल कर सकते हैं खजूर और दूध के फायदे खांसी जुकाम में भी बिहदी लाफकारी होते हैं खजूर सर्दियों में तो और भी फायदे मंद है जब आपको अक्सर खांसी जुकाम की परिशानी हो जाती है ऐसे में एक गलास दूध में छोटे कटे हुए पांच खजूर डाल लीजिए साथ ही एक चुटकी काली मिर्च और इलाइची पाउडर मिला कर दूध उबाल लीजिए इसमें एक चमच घी भी मिला सकते हैं आप रोज रात को सोते समयी से पीने से आपका खांसी जुकाम ठीक हो जाएगा इसके साथ साथ ये पाचन तंतर को भी बिहद मजबूत करता है यदि आपका पाचन तंतर बहुत कमजोर है तो खजूर आपके लिए भी भायदेमंद है आपको बस इतना करना है कि कुछ खजूर को रात भर पानी में भिंगो दें और सुबह उठकर अच्छे से चबा कर खा लें जिन लोगों को कबज की समस्या अकसर रहती है उनके लिए तो यह बहुत ही फायदेमंद है खजूर के लाप तवचा के लिए भी बहद ही लापकारी है क्योंकि खजूर में विटामिन A, B1, B2, Phosphorus, Calcium, Iron और Magnesium होता है यह सब ही तत्व आपकी तवचा को सुंदर और लचीला बनाते हैं खजूर विटामिन C और विटामिन का भी अच्छा श्रोत है साथ ही इसमें मौजूद निउट्रियंट्स आपकी तवचा को मुलायम बनाते हैं फ्री रेडिकल्स आपकी तवचा को नुकसान पहुचाते हैं जिससे वक्त से पहले ही आपकी तवचा बुढ़ी दिखाई देने लगती है खजूर में मौझूद विटामिन C आपकी त्वचा को फ्री रेडिकल्स से बचाता है इससे हमारी त्वचा पर जुरियां जल्दी नहीं आती है इसके साथ साथ खजूर में पोटेशियम पाया जाता है जो बुरे कोलेस्टरोल यानि की LDL को खत्म करता है इससे स्ट्रोक आने की संभावना कम हो जाती है खजूर लोह तत्वों का अच्छा श्रोत है इसलिए जो लोग एनिमिया के शिकार हैं उन्हें खजूर का सेवन जरूर करना चाहिए विटामिन की कमी से आपके बाल कमजोर हो जाते हैं खजूर में मौजूद विटामिन बी आपके बालों को गिरने से बचाता है और मजबूत बनाता है खजूर पेट में कैंसर होने की संभावना को भी कम करता है इसलिए इसे अपनी डेली हैबिट में जरूर सामिल कर लेना चाहिए अब इसके साथ हम जानते हैं कि खजूर खाने से आपको नुकसान क्या क्या हो सकते हैं उच्च रक्त शरकरा से बचने के लिए खजूर की खपत को सिमित करें क्योंकि इनमें चीनी का उच्च अस्तर होता है लेकिन सभी प्रकार के खजूर हानिकारक नहीं हैं सूखे खजूर का उच्च ग्लाइसेमिक सुचकांक होता है हलांकि खजूर फाइवर समगरी से समरिद्ध है है और फाइवर वजन घटाने में सहयक है परन्तु अपने आहार में खजूर की एक बड़ी राशी लेने से कैलोरी काफी बढ़ जाती है जिससे वजन बढ़ता है जब आप फाइवर बहुत लेते हैं तो पेट में दर्द होता है सलफाइड एक रासाइनिक योगिक है जो खजूर की बनावत और चमक बनाये रखने के लिए उसमें डाला जाता है अगर आप सलफाइड के प्रतिश समवेदन शील हैं तो सूजन पेट में दर्द और दस्त जैसी जटिलताएं आपको हो सकती है खजूर में हिस्टामिन काफी होता है जो एलरजी का कारण हो सकता है खजूर में पाया जाने वाला सैलिसीलेट भी एलरजी के लक्षनों का कारण हो सकता है ज्यादा खजूर खाने से दांत की सड़न भी आपको हो सकती है बच्चों के लिए खजूर काफी मोटे और पचाने में मुश्किल है उनके दांत और आत खजूर जैसे खादे पदार्थ को बचाने के लिए अभी भी काफी मजबूत नहीं होते इसलिए अच्छा होगा कि उन्हें ये ना खिलाएं दमा की परिशानी में सुबह शाम दो-दो खजूर चबा कर खाने से राहत मिलती है शिगर पतन की समस्या में लगातार खाली पेट तीन महीनों तक खजूर का सेवन करने से इस समस्या से निजात पाई जा सकती है खजूर काफी स्वादिष्ट होते हैं इसलिए इनके नुकसान से बचने के लिए यह जरूरी है कि इन्हें सिमित महत्रा में ही खाया जाये अब आई यह जानते हैं जैसा के हमने पहले ही कंपेर किया था चूहारे से तो अब चूहारे के फैदों के बारे में जानते हैं खजूर या फिनिक्स डेक्टाइली फेरा सबसे पोष्टिक खादे पदार्थों में से एक हैं जिनका सिवन हम ताजा या सुखाने के बाद कर सकते हैं सुखे खजूर जी से हिंदी में छुहारा के नाम से भी जाना जाता है छुहारे कई तरह की स्वास्ते संबंधी एक प्राकृतिक उपचार माने जाते हैं छुहारे को विटामिन की सोने की खान माना जाता है इसमें विटामिन A, C, E, K, B2, B6, नियासीन और थियामिन सहीत विटामिन की एक विस्तरित श्रिंखला होती है ये विटामिन हमारे स्वास्थ और कल्यान के लिए महत्तोपून ह इसलिए हमारे समग्र स्वास्थे में सुधार के लिए ड्राइडेट्स का सेवन करना फायदे मन्द है छुहारे में लोहे, पोटेशियम, सेलेनियम, मैगनीशियम, फासफोरस और तामबे जैसे सब ही अवश्यक खनीज होते हैं जिनके बिना हमारे शरीर की कोशिकाएं उन पहावी ढंग से कब्ज को ठीक करने के लिए जाना जाता है, यह मल की मात्रा को बढ़ा कर हमारे ब्रिहदांत्र को साफ कर सकते हैं, यह एक रेचक के रूप में कारे करता है और हमारे शरीर के भीतर आतों की मुवमिंट की सुविधा प्रदान करता है, छुहारी के लाव है हिरदय के लिए बेहद ही उपियोगी, जी हाँ, एक्सपर्ट के अनुसार हमारे काडियो वा स्कुलर सिस्टम यानि के हिरदय प्रणाली पर छुहारों का काफी अच्छा प्रभाव परता है, छुहारे में वसा की मात्रा बहुत कम होती है और इन में किसी भी प्रकार का कोल होती है और पोटेशियम अधिक होता है, जो हमारे शरीर में रक्त के दबाव को नियंतरित करने के लिए बड़े पैमाने पर फायदे मंद होता है, इसके हलावा छुहारे के फायदे पाचन तंत्र को मजबूत बनाने के लिए, कई शोधों ने बताया है कि ड्राइड डेर् और घुलन सील और अघुलन सील फायवर से भारे होने के कारण ड्राइड एट्स पाचन रस के स्त्राव को बढ़ाते हैं और खादे पदार्थों के पाचन में व्रिद्धी करते हैं, इनके अलावा ये एसीडिटी पेट के अलसर, हरिदय में जलन और व्रिहदांतर सोत जै टाकत बढ़े जाती है, हमारे दिल के मांस पेशियों पर इनका महत्वपून प्रभाव पड़ता है, और चुहारों को हमारे दिल को मजबूत बनाने के लिए भी जाना जाता है, गरभवती महिलाओं को नियमित रूप से चुहारों का सिवन करना चाहिए, क्योंकि वे राशय की मांस पेशियों को मजबूत कर सकते हैं, और बच्चे के जन्म के समय मददगार साबित हो सकते हैं, चुहारे खाने के फायदे हैं, उर्जा को बढ़ाने के लिए, जिहां, चुहारे में प्राकृतिक शरकरा, यानि कि ग्लुकोज और फ्रुक्टोज की एक बड़ प्राकृतिक शरकरा, चुहारे के फायदे तवचा को स्वस्त बनाते हैं, चुहारे में मौजूद एंटियोक्सिडेंट गून फ्री रेडिकल्स से लड़ने के लिए बहुत फायदे मन्द होते हैं, ये फ्री रेडिकल्स हमारी तवचा की कोशिकाओं को नुक्सान पहुं जा सकता है, हमारी तवचा को स्वस्त बनाये रखने के लिए विटामिन ए आवश्यक होता है, चुहारे विटामिन ए का सम्रिध श्रोत हैं, जो तवचा की नई कोशिकाओं के उत्पादन को बढ़ाता है, और हमें स्वस्त और चमकदार तवचा प्रदान करता है, नियमित तो पूर्ण पोशक तत्वों का एक खजाना है, इसके अलावा बालों के विकास में भी बेहद लाफकारी साबित होता है, चुहारा, चुहारे में मौझूद पैंटो फेनिक एसीड या विटामिन B5 बालों को स्वस्त बनाये रखने के लिए अच्छा आहार है, यह बालों बालों का जणना इत्यादी को रोकने में मदद कर सकता है, बालों का जणना हम में से ज्यादातर लोगों के लिए बड़ी समस्या है, यदि आप इस तरह की समस्या से पीडित हैं, तो ट्राइडेट्स का दैनिक रूप से उपयोग करें, यह आपके बालों को जणने से रोक प्रदान करते हैं इससे आपको मजबूत बाल प्रदान करने में मदद मिलती है और बाल स्वस्थेवं चमकदार होते हैं लेकिन इसके साथ साथ आप सही धंग से इस्तेमाल नहीं करते हैं तो इसके कुछ एक नुकसान भी हो सकते हैं जिसके बारे में हम आप सभी को बता रहे यदि आपका शुगर लेवल अधिक बना रहता है तो आपको छुहारे का सेवन नहीं करना चाहिए यदि आप वजन को कम करने वाले डाइट पर हैं तो भी इसका सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि यह आपका वजन बढ़ा सकता है चुहारे का अधिक सेवन करने से पेट दर्द हो सकता है कुछ लोगों को इसके सेवन से इलर्जी भी हो सकती है यदि आपको इसके सेवन से कोई परेशानी होती है तो आप इसका सेवन बंद कर दें क्योंकि यह allergy reaction हो सकता है तो देखा दोस्तों आप सभी ने आज हम आप सभी के लिए एक बेहद ही महतोपून जानकारी लेकर के आये थे छुहारे और खजूर के फायदों से related अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महतोपून जानकारी को लेकर के तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों